Chandrayaan-3 मिशन पर भारत के साथ ही दुनिया भर के सभी लोगों की निगाहें लगी हुई हैं। इसरो के साइंटिस्ट से लेकर आम लोग चंद्रयान के चंद्रमा पर उतरने का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि चंद्रयान 3 मिशन अभी तक कहां पहुंचा है और आखिर कब चंद्रयान 3 चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग कर सकता है? आखिर इसरो ने किस उद्देश्य से इस चंद्रयान 3 को चांद पर लैंडिंग करने के लिए भेजा है? अगर आप भी चंद्रयान 3 मिशन के बारे में पूरी जानकारी जानना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। दोस्तों, चंद्रयान 3 2008 में शुरू किए गए इंडिया के चंद्रयान प्रोग्राम का तीसरा मिशन है, जिसका काम चांद पर एक सॉफ्ट लैंडिंग कराना और उसके सरफेस पर वेरियस एक्सपेरिमेंट करना है। चंद्रयान 3 मिशन को 14 जुलाई 2023 को भारत के आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट पर चंद्रयान 3 को लॉन्च कर दिया गया था। 14 जुलाई को लॉन्च हुआ चंद्रयान 3 अब धरती से काफी दूर निकल गया है। इसरो के बताए अनुसार चंद्रयान 3 ने आर्बिटर रेजिंग मैन्यूवर को सफलतापूर्वक पूरा कर लिया है और चंद्रयान अब चांद की तरफ आगे बढ़ चला है। अब इंतजार आने वाले दिनों का है जब चंद्रयान 3 चंद्रमा की कक्षा में पहुंचेगा। देश का महत्वाकांक्षी मिशन चंद्रयान 3 पृथ्वी का आर्बिटर छोड़कर चांद के आर्बिटर की ओर रवाना हो गया है। जैसा कि हमने आप सभी को बताया कि चंद्रयान 3 ने पृथ्वी की कक्षा का चक्कर पूरा कर लिया है और अक्षांश के रास्ते की तरफ बढ़ गया है। बताया जा रहा है कि अगर सब कुछ सामान्य रहा तो चंद्रयान 3 5 अगस्त 2023 तक चंद्रमा के आर्बिटर में एंट्री कर लेगा। जैसे ही चंद्रयान मून की कक्षा में पहुंचेगा उसकी परिक्रमा करता हुआ करीब बढ़ता जाएगा। इसरो ने बताया कि 5 अगस्त 2023 को अपना चंद्रयान चांद की कक्षा में पहुंच सकता है। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार ऐसा बताया जा रहा है कि चंद्रयान 3 पृथ्वी की कक्षा से बाहर निकल चुका है और अब चंद्रयान ने चांद की ओर अपने कदम आगे बढ़ा लिए हैं। इसके साथ ही आपको बता दें कि इस बार इसरो ने चंद्रयान में कई ऐसे ऑटोमेटिक सेंसर लगा रखे हैं जो कि क्रिटिकल सिचुएशन में लैंडर की सेफ्टी के लिए खुद से लैंडिंग साइट को बदल सके। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारत का दूसरा मिशन चंद्रयान 2 जो 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया था, उसमें मून के साउथ पोल पर विक्रम लैंडर को उतारने का प्लान फेल हो गया था, लेकिन इसरो ने चंद्रयान 3 मिशन दोबारा से सॉफ्ट लैंडिंग कराने के लिए लॉन्च कर दिया है। चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग कराना इतना ज्यादा मुश्किल है कि इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि अभी तक दुनिया के केवल 3 देश ही चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग करा पाए हैं, जिसमें अमेरिका, रूस और चीन शामिल है। और अब जल्द ही इस लिस्ट में इंडिया का नाम भी शामिल होने वाला है। आपको बता दें कि चंद्रयान 3 को L V M M three M four rocket से लॉन्च किया गया है, जिसे पहले G S L V M K three के नाम से जाना जाता था। इसी रॉकेट से स्पेस एजेंसी इसरो ने चंद्रयान 2 को भी लॉन्च किया था। इसरो ने सबसे पहले साल 2008 में चंद्रयान 1 और साल 2019 में चंद्रयान 2 को लॉन्च किया था, लेकिन दोनों चंद्रयान मिशन चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग न कर पाने की वजह से मिशन फेल हो गए थे। साल 2008 में लॉन्च किए जाने वाले चंद्रयान 1 में सिर्फ आर्बिटर था, वहीं साल 2019 में लॉन्च किए जाने वाले चंद्रयान 2 में ऑर्बिटर के साथ साथ लैंडर और रोवर भी मौजूद था। अब अगर चंद्रयान 3 की बात करें तो इसमें सिर्फ लैंडर और रोवर ही मौजूद हैं। चंद्रयान 3 के लैंडर का नाम विक्रम और रोवर का नाम प्रज्ञान ही है, जैसा कि चंद्रयान 2 मिशन में था। मिशन की प्लानिंग के अकॉर्डिंग चंद्रयान 3 जैसे ही चांद की कक्षा में प्रवेश करने के लिए तैयार होगा, वैसे ही चंद्रयान 3 के प्रोपल्सन सिस्टम को चालू कर दिया जाएगा, जिसके बाद चंद्रयान 3 को चंद्रमा की कक्षा की ओर धकेल दिया जाएगा। आशंका जताई जाती है कि 17 अगस्त को पॉपुलेशन सिस्टम लैंड रोवर से अलग हो जाएगा। इसरो का कहना है कि चंद्रयान 3 मिशन 23 अगस्त को चांद की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करने की कोशिश करेगा। इससे पहले चंद्रयान 3 को 14 जुलाई को लॉन्च किए जाने के बाद उसे कक्षा में ऊपर उठाने की प्रक्रिया को पांच बार सफलतापूर्वक अंजाम दिया गया था। चंद्रयान 2 मिशन में हुई गलतियों से सबक लेने के बाद चंद्रयान 3 को पूरी तरह से तैयार किया गया और उसे लॉन्च किया गया है। अगर चंद्रयान 3 सफल रहता है तो स्पेसक्राफ्ट के साथ जाने वाले लैंडर और रोवर 14 दिनों तक वैज्ञानिक डाटा इकट्ठा करेंगे। जैसा कि आप सभी जानते होंगे, 15 साल में इसरो का यह तीसरा चंद्र मिशन है और अगर यह चंद्रयान 3 मिशन कामयाब हुआ तो भारत एक नया इतिहास रचेगा और चंद्र सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग की तकनीक में महारत हासिल करने वाला भारत चौथा देश बन जाएगा। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब चंद्रयान 2 चंद्र की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग कर रहा था, तब इसका लैंडर यानी जिसका नाम विक्रम था, वह सितंबर 2019 को सॉफ्ट लैंडर का प्रयास करते समय ब्रेकिंग प्रणाली में गड़बड़ी के चलते चंद्रमा की सतह पर क्रैश हो गया था। लेकिन चंद्रयान 3 मिशन में इन सभी बातों का ध्यान रखकर ही लॉन्च किया गया है। दोस्तों, इस चंद्रयान 3 मिशन के बारे में आपका क्या कहना है? क्या ये पूरी तरह से सफल होगा? हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल Fact Gill को सब्सक्राइब जरूर करें और बगल में बने बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।